हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे IRFC और RVNL के बारे में। अब जैसे कि आज अगर आप देखोगे तो चीज़ें थोड़ी सी अलग हुई हैं, यानी कि सेम मूवमेंट नहीं है दोनों स्टॉक में, अलग-अलग टाइप का मूवमेंट है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा। साथ के साथ यहाँ पे हम देखेंगे कि आखिर ये जो स्टॉक हैं वो लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको कितना रिटर्न्स बनाकर दे सकते हैं, और दो ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं। और एक चीज़ और आपसे बोलना चाहूँगा कि एक लाख सब्सक्राइबर के माइलस्टोन से थोड़े से ही अभी हम लोग पीछे हैं, तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सो that ये माइलस्टोन आप सभी की मदद से पूरा हो जाए। तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले IRFC के बारे में। IRFC में आज कोई भी मूवमेंट नहीं था, एट पार की क्लोजिंग देखने को मिली एग्जैक्ट तैंतीस रुपये पर। हो सकता है आपको जैसे मनी कंट्रोल या फिर कोई दूसरी ऐप्स पर थोड़ा बहुत मूवमेंट दिखा रहा हो अपसाइड या डाउन साइड में, लेकिन आप डायरेक्टली गूगल करोगे तो आपको यही चार्ट देखने को मिलेगा जिसमें बिल्कुल एट पार का जो सिनेरियो है वो देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो क्या कुछ चीज़ें हो रही हैं कि रिटर्न्स वाइज YTD अभी भी पॉजिटिव है, लेकिन उतने अच्छे रिटर्न्स अभी तक नज़र नहीं आ रहे हैं। यानी कि एक हफ्ते में नेगेटिव है, एक महीने में नेगेटिव है, तीन महीने में बाईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं, छः महीने में नेगेटिव हैं, एक साल में साठ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं और दो साल में thirty three, thirty four percent के रिटर्न्स हैं। ठीक है, तो ओवरऑल रिटर्न प्रोफाइल बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव तो नज़र नहीं आ रही है IRFC की, लेकिन फिर भी मोमेंटम अब इतना तो है कि अपने आईपीओ प्राइस छब्बीस रुपये से भी जो नीचे ट्रेड करता था, एक टाइम पे तो अट्ठारह रुपये पर भी पहुंच गया था, तो अब ये कम से कम तैंतीस पर ट्रेड कर रहा है। इसके आज के दिन के वॉल्यूम और डिलीवरी के बारे में बात करें, दो करोड़ का वॉल्यूम था, कल भी दो करोड़ का वॉल्यूम आया, एक हफ्ते का एवरेज पाँच करोड़, एक महीने का एवरेज पाँच करोड़, यानी कि अभी अपने एवरेज से काफ़ी हद तक पीछे नज़र आ रहा है। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो चीज़ें थोड़ी सी, अ, जो है वो एवरेज ही नज़र आ रही हैं। मैं आपके सामने इसका कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न लेके आ गया हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि जिस अकॉर्डिंग जो चार्ट बन रहा है उससे अभी तक अगर आप यहाँ पे देखो तो कोई बहुत बड़ी प्रेडिक्शन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ना ही कोई बहुत बड़ी, अ, पॉजिटिव साइड में यानी कि ग्रीन कैंडल स्टिक बन रही है, ना ही कोई बहुत बड़ी रेड कैंडल स्टिक बन रही है। इन दोनों लाइनों का अगर आप यहाँ पे सिनेरियो निकाल के देखोगे तो डाउन साइड में शेयर जो है वो इकतीस रुपये नब्बे पैसे तक या फिर इकतीस रुपये पचास पैसे तक जा सकता है। अप साइड में ये आपको पैंतीस रुपये तक जाते हुए नज़र आ रहा है। अदरवाइज अभी इस पर्टिकुलर चार्ट से शॉर्ट टर्म के हिसाब से कोई प्रेडिक्शन करना बहुत जो, जो है वो डिफिकल्ट ही है। इसी बीच अगर आप देखोगे तो जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं, लेकिन यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं वो अपना काम करते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे कि Bank of India tax advantage fund regular growth ने हंड्रेड परसेंट अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज कर दिया है।
वहीं Bank of India mid and small cap equity and debt fund ने भी काफ़ी बड़ी होल्डिंग्स अपनी इंक्रीज कर दी है। वहीं इसी एएमसी की तरफ से फ्लेक्सी कैप में भी अच्छी खासी होल्डिंग जो है वो उठाई गई है। फिर अगर हम बात करें और एएमसीज के बारे में, जैसे कि यूटीआई ने Nifty 500 value 50 index fund के थ्रू अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करी है। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो निप्पॉन इंडिया मिड कैप ने करीबन साढ़े चार परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है। Motilal Oswal Nifty mid cap 151 ने करीबन तीन परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है। तो इन सारी चीज़ों से क्या पता चलता है कि जहाँ रिटेल इन्वेस्टर डिसीजन लेने में थोड़ा सा अभी उनको दिक्कत रह रही है जब इसमें मूवमेंट आना बंद हो जाता है किसी भी स्टॉक में, लेकिन वहीं जो एफ I I's हैं, डी I I's हैं या फिर जो म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं वो अपनी अकॉर्डिंगली जो रिसर्च होती है उसके अकॉर्डिंग चीज़ें चेंज करते रहते हैं। इसी बीच एक न्यूज़ निकल के आई थी कि Indian Railways S W R install four six five six kilo K W P solar panel at the service building and major station so far. यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इंडियन रेलवेज की तरफ से करीबन करीबन चार हज़ार छः सौ छप्पन के डब्ल्यू पी का जो सोलर पैनल है वो इंस्टॉल कर दिया गया है और यहाँ से करीबन करीबन जो सोलर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है during the last financial year वो रहा था 46.11 लाख यूनिट्स इन SWR zone, जिसमें अगर आप देखोगे तो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल की सेविंग हुई है वो करीबन करीबन एक करोड़ छियानवे लाख के आसपास हुई है। यानी कि बहुत ही मेजर डिसीजन ये है जिसका रिजल्ट आपको साथ के साथ दिख रहा है। वही हम आगे अगर और न्यूज़ को कंटिन्यू करते हैं तो आप देखो 2022-23 का जो टारगेट है रेलवे ट्रैक्स बनाने का for a distance of 4500 kilometres has already been achieved, यानी कि 4500 किलोमीटर का जो टारगेट है वो ऑलरेडी अचीव हो चुका है। और यहाँ से ये जो है वो 2014 से पहले ये करीबन 4 किलोमीटर पर डे के हिसाब से रहता था। अभी जो रेलवे ने सेट किया है अपना टारगेट वो किया है 7000 किलोमीटर अगले साल तक, ठीक है। तो जिसमें से 4500 ऑलरेडी हो चुका है, अब 7000 किलोमीटर कितनी जल्दी अचीव होगा वो तो देखना यहाँ से बाकी है। लेकिन इसी बीच अगर हम यहाँ पे बात करें तो 81% की बाइंग रिकमेंडेशन है, 13% की सेलिंग रिकमेंडेशन है और 6% की होल्ड की रिकमेंडेशन है। यानी कि करीबन करीबन 87% की रिकमेंडेशन जो है पॉजिटिव साइड में ही नज़र आती है बाई और होल्ड की। अब आज क्या हुआ कि यहाँ पे IRFC में तो कोई मूवमेंट नहीं था, लेकिन RVNL में आज करीबन डेढ़ परसेंट का मूवमेंट आ गया। एक सौ तेईस चौबीस के आसपास की क्लोजिंग जो है वो शेयर देते हुए नजर आया।
स्पेसिफिकली अगर हम बात करें आरवीएनएल से रिलेटेड कोई बड़ी अपडेट तो निकल के नहीं आई है, लेकिन आज अगर आप यहाँ पर देखोगे तो डिलीवरी भी उतनी ज़्यादा नहीं है। करीबन दो करोड़ के आसपास की ही डिलीवरी परसेंटेज है, जो कि कल तीन करोड़ के आसपास थी। और यहाँ पे चीज़ें आपको कुछ दिखाई देती हैं कि ओवरऑल बहुत ज़्यादा मोमेंटम तो अभी हाल फिलहाल में डिलीवरी और वॉल्यूम की वजह से नहीं बनते हुए नज़र आ रहा है, लेकिन आज एक अच्छा मूवमेंट बना है जिसकी वजह से शेयर में जो एक तेज़ी बन गई है। आरबीएनएल के लिए तो डायरेक्टली जो टारगेट्स हैं वो अच्छे ही नज़र आते हैं, करीबन डेढ़ सौ रुपये के आसपास के। और यहाँ से बहुत सारे एनालिस्ट ऑलरेडी बोल चुके हैं कि ये जो स्टॉक है वो थोड़ा सा भी अगर आप टाइम फ्रेम ज़्यादा लेके चलोगे तो डेफिनेटली रिटर्न्स जो है वो बनाकर देगा ही देगा। अब बात कर लेते हैं जल्दी से एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको एक बड़ा डिविडेंड देने वाला है। कंपनी का नाम निकल के आता है थ्री एम इंडिया लिमिटेड और ये करीबन छब्बीस हज़ार के आसपास शेयर ट्रेड करते हुए नजर आता है। आ, इसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है, करीबन सौ रुपये पर शेयर का डिविडेंड है। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो शेयर के प्राइस के अकॉर्डिंग मेरे ख्याल से जो डिविडेंड है वो थोड़ा सा कम है। बाकी आप अपनी राय ज़रूर बताइए। और अग, अगले स्टॉक के बारे में बात करें जहां पे आपको चीज़ें कुछ देखने को मिलने वाली हैं तो वो है वरुण बेवरेजेस। करीबन पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये की रेंज में आपको ये मूव करते हुए नजर आएगा। कल के दिन आपको इसमें बड़ा मूवमेंट देखने को मिलता है, इवन इन अपसाइड और डाउनसाइड कैसा भी देखने को मिल सकता है, लेकिन कल आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि कल अगर आप देखोगे तो शेयर में स्प्लिट होने वाला है और वन रेशियो टू का स्प्लिट रहने वाला है, जो कि पंद्रह जून इसकी एक्स डेट निकल के आती है। तो कल आपको चीज़ें इस पर्टिकुलर स्टॉक में काफ़ी कुछ देखने को मिल सकती हैं। तो मैंने इस वीडियो में ट्राई किया है कि मैक्सिमम अपडेट्स आपको दे सकूं, और यहाँ से जैसे कि मैंने स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में बोला था कि वन लाख सब्सक्राइबर के हम लोग काफ़ी ज़्यादा करीब हैं, तो जिन भी लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सो that ये माइलस्टोन आप सभी की हेल्प से अचीव हो सके। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।